जजमेंट हैं जिन पे हम पूरा का पूरा इनका किला ध्वस्त करने का काम करने वाले हैं। साथियों, उन जजमेंट्स के बारे में हम अभी आपसे डिस्कस और चर्चा नहीं करने वाले हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि विरोधी बहुत ही हताश है इस समय, विरोधी बहुत ही निराश है इस समय। हम उनकी रीढ़ के ऊपर वार कर रहे हैं। साथियों, ये वही लोग हैं जो कल को फूले नहीं समा रहे थे, कल को कूद रहे थे, उनको लग रहा था तीन तीन महीने इन्होंने लंबी सुनवाई की है, तीन तीन महीने इनके वकील बोले हैं, हमने तो अभी चार दिन ही टाइम लिया है, चार दिन ही बोले हैं, चार दिन में ही हम उनकी बखिया उधेड़ने का काम कर रहे हैं, चार दिन में उनकी सारी की सारी कलई खोलने का काम कर रहे हैं। साथियों, हम आपको बताते चले, हँसी आती है उत्तर प्रदेश सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार के तो तमाम जो जिम्मेदार लोग हैं, जो जिम्मेदार लोग बैठे हुए जो संशोधन करते हैं, उन पे हँसी आती है हमें कि एनसीटीई 28 जून 2018 को कहती है कि आप बीएड को प्राइमरी में शामिल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप उनको अपॉइंटमेंट देंगे और अपॉइंटमेंट करने के बाद छह महीने के अंदर उन्हें एक ब्रिज कोर्स कराना होगा, तब वह योग्य माने जाएँगे बेसिक शिक्षा में प्राइमरी स्कूल में पढ़ाने के लिए। और साथ ही साथ जब उत्तर प्रदेश संशोधन करती है तो वो लिखना ही भूल जाती है और वो लिखती है कि हम पहले ब्रिज कोर्स कराएँगे ट्रेनी टीचर के लिए, ब्रिज कोर्स करवाने के बाद हम इन्हें अपॉइंटमेंट देंगे। मतलब क्या है कि आपका और जो एनसीटीई है, एनसीटीई मतलब एक ऐसी संस्था जो जिसे केवल और केवल भारत सरकार की एकमात्र संस्था जिसे यह अधिकार है कि वह मिनिमम योग्यता और चयन प्रक्रिया, चयन की जो क्राइटेरियाज हैं उनको डिसाइड करने की पावर केवल और केवल एनसीटीई को है, उसके अतिरिक्त किसी को भी नहीं है भारत के अंदर। और आपका और एनसीटीई का जो आपस में जो विवाद है वही आपस में कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है कि एनसीटीई कह रही है कि आप पहले ज्वाइनिंग दे दोगे, उसके बाद छह माह का ब्रिज कोर्स कराई कराओगे, और आप कह रहे हो हम पहले छह माह का ब्रिज कोर्स कराएँगे उसके बाद। और साथ ही साथ आपने जो अपेंडिक्स पहले वन बनाई थी, अपेंडिक्स वन में या व्यवस्था है कि बीटीसी और डीबीटीसी मतलब शिक्षा मित्रों की मेरिट का निर्धारण आप किस प्रकार करेंगे, high school, inter, graduation, BTC और एटीआरई सारे के अंकों को जोड़ते हुए मेरिट बनेगी, जबकि अपेंडिक्स टू आपने निर्धारित की बीएड के लिए और वहां पे आपने आप ये लिखना ही भूल गए कि किस प्रकार से अपेंडिक्स टू को आप बेस बनाते हुए बीएड की मेरिट का निर्धारित करेंगे। और इसी के बिहाफ पे माननीय सिंगल जज ने यह बोला था कि ये एक प्रकार से भर्ती होने के योग्य नहीं है, क्योंकि प्रेयर में नहीं है। आज हमने कोर्ट को वह दिखा दिया कि प्रेयर में नहीं है, हमारी हम प्रेयर में कभी मांग ही नहीं कर रहे हैं कि इनको बाहर करिए, लेकिन हम फिर वही पे आके कह रहे हैं कि आप इनको खाना खिलाइए, पेट भर के खिलाइए, हो सकता है आपके करीब के हों, लेकिन हक हमारा है, अधिकार हमारा है, हमारे हिस्से का, हमारे हिस्से का भोजन हमारे सामने की थाली खींच के आप दूसरे को परोसने का काम अगर कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं, जिसको हम माननीय कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत कर चुके। और आज सबसे बेहतर बात यह रही कि कोर्ट ने पांच बार स्वयं बोला है कि वी आर एक्सेप्टेड, हम पूरी तरह से आपकी आर्गुमेंट को एक्सेप्ट कर रहे हैं। या कोर्ट के दोनों जजों ने पांच बार रिपीट किया है, अलग-अलग टाइम पे पांच बार कोर्ट ने बोला है, संतुष्टि दिखाई है। और सबसे बड़ी चीज, विपक्ष की तरफ से, सरकार की तरफ से ना तो आज महाधिवक्ता थे और ना ही विपक्ष की तरफ से एक भी सीनियर अधिवक्ता थे। इसका मतलब यह है कि वह खुद ही मान चुके हैं कि उनके पास, उनके तर्कस में अब तीर खत्म हो चुके हैं, उनके पास अब जवाब देने के लिए कुछ भी बचा नहीं है, इसलिए उनके अधिवक्ता ही अब बाइकाट कर गए, उनके अधिवक्ता ही अब बाहर चले गए, उनके अधिवक्ता अब कोर्ट रूम में नहीं आ रहे हैं। जूनियर अधिवक्ता जरूर एक आध दिख जाते हैं, लेकिन उनके अधिवक्ता अब नहीं आ रहे हैं क्योंकि उनके पास शायद अब जवाब नहीं है। जो उन्होंने झूठ का पुलिंदा कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत करने का काम किया था, उसको हमने ताश के पत्तों की तरह से एक एक अलग अलग बिखेर दिया है। और जो बारीक बारीक अंतर थे, बारीक बारीक चीजें थी, बारीक बारीक पॉइंट थे, वो बारीक बारीक पॉइंट हमने माननीय कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत कर दिए हैं। साथियों, हम हमारे हिस्से का काम बखूबी अंजाम दे रहे हैं, हम हमारी जिम्मेदारियों को बखूबी अंजाम दे रहे हैं। हमें किस प्रकार से कब और क्या करना है, कैसे करना है, वह हम निर्धारित कर चुके हैं। हम हमारे एडवोकेट्स के निर्देशन में आगे बढ़ रहे हैं। हम हमारी टीम के उन कमांडोज को अपने अपने मोर्चे पे सजग प्रहरी के रूप में तैनात कर चुके हैं। हर कमांडो अपनी अपनी जिम्मेदारी बखूबी अंजाम दे रहा है, जो कि आप स्वयं ही उसके साक्षात गवाह हैं, साक्षात आप उसको देख पा रहे हैं। आपको किसी भी प्रकार के प्रमाण की आवश्यकता नहीं, प्रमाण देने की हमें जरूरत नहीं है। आज की तारीख में हमने खुद यह साबित करने का काम किया है। आज विरोधियों का जो हौसला पस्त है वह केवल और केवल उसका केवल और केवल एकमात्र रीजन है उपेंद्र मिश्रा साहब की जो दमदार और जोरदार और शानदार बहस रही आज की, और उपेंद्र मिश्रा साहब की रात दिन की और अमित साहब की रात दिन की जो लगातार जो मेहनत है उसकी बदौलत ही आज हम कोर्ट में एग्रेसिव मोड में आ चुके हैं। आज हम कोर्ट में अटैकिंग मोड में आ चुके हैं। अब हम कोर्ट में खुल के उनके ऊपर हमला कर रहे हैं और उसके बावजूद भी वो बोलने के लिए तैयार नहीं, उनकी चीख तक निकलने को उनका नहीं खुल पा रहा है मुंह। तो साथियों, आप आज से आज ने आपने देखा, कल हम कुछ ऐसे जजमेंट्स लेके माननीय सर्वोच्च माननीय सर्वोच्च न्यायालय के जो जजमेंट हैं कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत होंगे, जो यह जजमेंट साबित कर देंगे कि आप किसी भी प्रकार के जो आपने कार्य किए हैं वह सारे के सारे कार्य इलीगल हैं, गैर कानूनी हैं, और आपने जो परीक्षा करवाने के बाद पासिंग मार्क लगाया था वह पासिंग मार्क बिल्कुल पूरी तरह से अवैध है और सिंगल जज ने 29 जनवरी को जो जजमेंट दिया था वह पूरी तरह से अक्षर सा सही है। उसमें पाई और कामा, हलंत और मात्रा का आप परिवर्तन नहीं कर सकते, क्योंकि सारी चीजें सुनवाई के बाद में, मैराथन लंबी बहस के बाद में माननीय न्यायालय ने उनतीस मार्च उनतीस जनवरी को जजमेंट पारित किया था, 29 मार्च वाला जजमेंट, और वह जजमेंट आपके पास में आज ब्रह्मास्त्र के रूप में आज के सम आपके समक्ष आज की तारीख में है। साथियों, हम हमारे हिस्से का काम जिम्मेदारी से कर रहे हैं। आपसे अपेक्षा करते हैं कि आप जहां पर भी हैं, जिस भी जगह पे हैं, अपनी अपनी जिम्मेदारी पे डट जाइए। आप अपने हिस्से का काम जिम्मेदारी से अंजाम दे दीजिए। ईश्वर ने चाहा तो इंशाअल्लाह बहुत जल्दी हम सहायक अध्यापक के रूप में नियुक्त होके 25 जुलाई 2017 को जो हमारा मान सम्मान खोया था उसको वापस प्राप्त करके, और जिन लोगों ने हमें अयोग्य होने का ठप्पा लगाया था, एक बार हम फिर से उनको ही अयोग्य साबित करते हुए आगे निकलने का काम करेंगे, परचम फहराने का काम करेंगे, और उन अयोग्यों को अगर हो सकेगा तो हम उनको भी शामिल करेंगे, उनको भी अपने पीछे लेके आएंगे, खैरात बांटते हुए उनको भी खाएंगे, खिलाएंगे। लेकिन सबसे पहले जिसका हक है इस भर्ती में वो खाएगा, जो इस भर्ती के लायक है वो खाएगा, जो एनसीटीई ने कहा है वो खाएगा, जो केंद्र सरकार कह रही है वो खाएगा, जो इनका खुद का रूल और एक्ट कह रहा है उन्नीस सौ बहत्तर, सबसे पहले वो शामिल होंगे और उसके बाद बाहर के लोग शामिल होंगे, क्योंकि शादी अपने खास की है और उस शादी में अब्दुल्ला की बेगानों की जरूरत नहीं है। अब्दुल्ला की शादी में, अब्दुल्ला की शादी में केवल और केवल खास खास लोग ही रहेंगे। हाँ, बाद में बेगाने भी आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। जब माहौल अच्छा बन जाएगा तो बाद में आएंगे। भर्ती तो 40-45 पर ही होगी और भर्ती तो केवल और केवल पहले हम लोग शामिल होंगे, पहले हमारे लोगों का चयन होगा, उसके बाद बचे हुए जो सीटें हैं उन पे आप क्या करते हो, किसको देते हो, हमें कोई मतलब नहीं आपसे। हमें केवल और केवल मतलब है हमारे लोगों को शामिल करके इस भर्ती को शामिल कर लिया जाए। साथियों, हमारी टीम के कमांडोज को भी हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि जब 7 तारीख को, 6 जनवरी को जब परीक्षा करवाने के बाद 7 तारीख को जब ये अवैध पत्र जारी हुआ था, उस, उस समय पूरे प्रदेश के अंदर एक हताशा और निराशा का माहौल पनप गया था। आप तमाम साथियों को पहली बार ऐसा हुआ कि इस घटनाक्रम से पूरे प्रदेश में एक भी शिक्षा मित्र हताहत नहीं हुआ। उसका श्रेय मैं देना चाहूंगा हमारी टीम के उन जुझारू कमांडोज को, जिन्होंने इतना विश्वास पैदा कर दिया लोगों के अंदर कि लोगों ने गलत कदम उठाने के बजाय एक टीम के ऊपर भरोसा करना ज्यादा मुनासिब समझा, और उसी का नतीजा रहा कि 29 मार्च को माननीय सिंगल बेंच से जजमेंट आपके पक्ष में पारित हुआ। या भी देन, इसका भी श्रेय हम हमारी टीम के उन जाबाज।